समाजवादी पार्टी चुनाव से पहले यहाँ पर सातों विधानसभा सीटों पर जीत का बड़ा दावा कर रही थी, लेकिन सीटें मिली केवल दो। तो कहीं ना कहीं आपके दिमाग में भी जिस तरीके से EVM को लेकर अब सवाल उठ रहे हैं, आपके दिमाग में भी किसी प्रकार की कोई शंका EVM को लेकर है क्या?
ऐसा देखिए, शंका नहीं, मैं कानून को मानने वाला और संविधान को मानने वाला हूं। और 8 अक्टूबर 2013 को भारत के सुप्रीम कोर्ट ने, माननीय सुप्रीम कोर्ट ने खुद ये फैसला दिया है कि EVM मशीन का बटन दबा देना फ्री फेयर और ट्रांसपेरेंट चुनाव नहीं है। फ्री फेयर और ट्रांसपेरेंट चुनाव नहीं है, ये भारत का सुप्रीम कोर्ट कह रहा है। और इसके बाद फिर ये तय हुआ कि इस मशीन के साथ, चूंकि फ्री फेयर ट्रांसपेरेंट चुनाव क्यों नहीं है, क्यों, क्यों बोल रहा है सुप्रीम कोर्ट, क्योंकि सुब्रमण्यम स्वामी जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से अर्थशास्त्र के प्रोफेसर रहे हैं, इस केस को वो लड़ रहे हैं और 3-4 साल उन्होंने इसको दिल्ली हाई कोर्ट में, चुनाव आयोग में और सुप्रीम कोर्ट को केस न लड़, केस को लड़ा। इतने बड़े व्यक्ति इस केस को लड़ रहे हैं। और जी वी नरसिम्हा राव नाम के एक व्यक्ति EVM मशीन के खिलाफ एक किताब लिख रहे हैं। उस किताब का जो प्रस्तावना है वो लाल कृष्ण आडवाणी लिख रहे हैं। सोचने की बात है, ये दोनों लोग जो मशीन के खिलाफ एक सुप्रीम कोर्ट में लड़ रहा है, एक मशीन की बदमाशी को पूरे देश में बेनकाब करने के लिए एक किताब लिख रहा है, इन दोनों लोगों को BJP और आरएसएस मैनेज कर लेती है। एक आज राज्यसभा का मेंबर है और दूसरा भी आज एमपी है और भारतीय जनता पार्टी में है। ये दोनों लोग मशीन के खिलाफ लड़ रहे थे। उसके बाद फिर कुछ लोग और बहुजन समाज के कोर्ट में गए और कोर्ट में यह तय हुआ, माननीय सुप्रीम कोर्ट ने यह तय किया कि इस मशीन के साथ में एक दूसरी मशीन होगी। क्योंकि जो हमारे देश का संविधान है, संविधान के अंदर चुनाव आयोग है, इलेक्शन कमीशन, और इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है फ्री फेयर और ट्रांसपेरेंट चुनाव कराना। फ्री मतलब स्वतंत्र, फेयर मतलब साफ सुथरा और ट्रांसपेरेंट का मतलब पारदर्शी, यानी बैलेट पेपर है। बैलेट पेपर के ऊपर जो चुनाव चिन्ह होते हैं वो स्पष्ट दिखाई पड़ते हैं। मशीन में क्या है, मशीन में बटन दबाया जाता है और मशीन केवल वीप की आवाज करती है, तो ये पता नहीं रहता कि वोट कहाँ गई। तो ये सवाल 2013 में माननीय सुप्रीम कोर्ट के सामने था। तो सुप्रीम कोर्ट ने यह व्यवस्था दी 8 अक्टूबर 2013 को, इस मशीन के साथ एक दूसरी मशीन जोड़ी जाएगी 2013 में, और जब कोई भी बटन दबाएगा तो उसकी एक स्लिप निकल कर आएगी। अब मैं आपके चैनल के माध्यम से आपको ये पूरे देश की जनता को ये बताना चाहता हूं कि 2013 में आदेश हुआ कि इस मशीन के साथ एक दूसरी मशीन जुड़ेगी, लेकिन 14 का देश में लोकसभा का चुनाव हो गया और पूरे देश में कहीं एक मशीन के साथ भी वीवीपैट नहीं लगा। 2014 का लोकसभा चुनाव हो गया और BJP की देश में सरकार बन गई। फिर राज्यों के चुनाव हुए, कहीं नहीं लगा। फिर 17 आ गया। तो जब उत्तर प्रदेश का 17 का विधानसभा चुनाव चल रहा था तो उस चुनाव में सहारनपुर में सात सीटें हैं, केवल एक सीट जो संजय गर्ग जी की सीट है उस पर पर्ची निकली और पूरे देश में, पूरे उत्तर उत्तर प्रदेश में खास तौर से उस समय भी पाँच राज्यों का चुनाव था, तो 16 सीटें ऐसी थी जहाँ पर्ची निकल रही थी। 403 सीटों में से 16 सीटें ऐसी थी जहाँ पर्ची निकल रही थी कि कौन किसको मोहर लगा रहा है, उसकी पर्ची निकल रही है, पहले उसको बटन दबा रहा है। अब इन 16 में से 12 सीटें BJP हारती है, जहाँ पर्ची नहीं निकल रही है वहाँ BJP 300 से ज्यादा सीटें जीतती है। तो आप खुद ये एहसास कर सकते हैं, अनुमान लगा सकते हैं कि मशीन भी निश्चित रूप से गड़बड़ है। पर मैं उससे ज्यादा मायावती को इसके लिए दोषी मानता हूँ, हरियाणा के ओम प्रकाश चौटाला परिवार को दोषी मानता हूँ, पंजाब के अकालियों को, अकाली दल को इसके लिए दोषी मानता हूँ। बिहार में जो काम तेजस्वी को करना चाहिए था नहीं किया गया और उत्तर प्रदेश में यह काम इसलिए नहीं हुआ क्योंकि एक बहुत बड़े षड्यंत्र के तहत बसपा और सपा का गठबंधन करवाया गया और इस गठबंधन में चार लोकसभा की सीटें और एक विधानसभा की नूरपुर सीट, ये उपचुनाव में यानी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री गोरखपुर से चुनाव हारे, समाजवादी जीत रही है। हम्म, केशव मौर्य कौशाम्बी से चुनाव हार रहे, फूलपुर से चुनाव हार रहे हैं, समाजवादी पार्टी जीत रही है। और कैराना से तबस्सुम चुनाव जीत रही है, नूरपुर से नईम भाई चुनाव जीत रहे हैं। यानी 19 के लोकसभा से पहले पहले 18 में जो भी उपचुनाव हो रहा है लोकसभा का, उसको समाजवादी पार्टी जीत रही है। लेकिन समाजवादी पार्टी के नेता और बसपा के नेताओं ने, बसपा तो खैर इसमें षड्यंत्र में शामिल थी, क्योंकि सतीश चंद्र मिश्रा, मैं खुले तौर पर चैनल पर कह रहा हूँ कि सतीश चंद्र मिश्रा जी जो है, बहन जी बहुत बड़ा धोखा कर रही है पूरे बहुजन समाज के साथ, और ये आदमी दूसरे कैंप का आदमी है, केवल यहाँ आया हुआ है। एससी एसटी ओबीसी के लोगों का धन किस तरह से मायावती के पास पहुँचे और मायावती से इस व्यक्ति के पास पहुँच जाए, इस अभियान में ये आदमी लगा हुआ है। तो बसपा तो इसमें शामिल थी। क्योंकि एक बहुत बड़ा समस्या ये थी कि इस फैसले के बाद BJP को यह लग रहा था कि पूरे देश में कोई आंदोलन खड़ा ना हो जाए, तो आंदोलन को किस तरह से रोकना है, उन्होंने कहा इनके दिमाग में गलतफहमी पैदा करो, और गलतफहमी पैदा करने के लिए उपचुनाव में बसपा को और समाजवादी पार्टी को चुनाव जितवाया गया। और जब 19 का चुनाव आया तो पहले तो बिना एक मामूली सा गठबंधन हुआ जिसमें बहन जी वोट मांगने ही नहीं आई, वोट मांगने नहीं आई नहीं वो किसी भी उपचुनाव में कि तबस्सुम को वोट दे दो या आप वहाँ फूलपुर में संजय निषाद को वोट दे दो, वो कहीं वोट मांगने नहीं आई। लेकिन जब गठबंधन हो गया 19 का, वो वोट मांगने भी आई। फिर भी समाजवादी पार्टी पाँच सीटें जीत रही है और बसपा दस सीटें जीत रही है। काश ये लोग इस गठबंधन के चक्कर में, इस मुकालते में ना पड़ते कि 19 से पहले हम जीत रहे हैं और ये दोनों दल मिलकर उत्तर प्रदेश में जेल भरो आंदोलन या किसी भी तरीके का सामाजिक जागरूकता फैलाने का आंदोलन, मशीन के खिलाफ आंदोलन खड़ा कर देते और कहीं बैलेट पेपर पर उत्तर प्रदेश में चुनाव हो जाता या मशीन में धांधली किसी भी पैमाने पर रोकने के लिए समाज सक्रिय हो जाता, वोटर सक्रिय हो जाता, मतदाता जागरूक हो जाता। अगर ये अभियान चलाते तो 19 में ये लोग दोनों 60 सीटें जीतते उत्तर प्रदेश की, लेकिन ये नहीं हुआ। इसलिए ये तो देखो षड्यंत्र है, नहीं तो चुनाव आयोग और भारत सरकार जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला था उसके अंदर ये बैन क्यों नहीं हुआ, जब तय ये हुआ था सुप्रीम कोर्ट के 2013 के फैसले में कि पर्ची निकलेगी, फिर पर्ची की गिनती होगी। आज आपने देखा होगा 2022 का चुनाव हुआ है, अभी 19 का लोकसभा चुनाव हुआ था, पर्चियों की गिनती नहीं हो रही। कहने लगे ये तो केवल रैंडम होगा, ये तो केवल अगर 400 बूथ है तो केवल 4 बूथ की होगी, तो ये तो गलत है। आपको जहाँ शिकायत है वहाँ 100% करानी चाहिए और नहीं कराई जा रही, इसलिए धांधली है।
आप बसपा पर सवाल खड़े कर रहे हैं, मायावती पर सवाल खड़े कर रहे हैं, लेकिन बहुजन समाज पार्टी ने, मायावती ने तो आपको बहुत सम्मान दिया, आपको राज्य मंत्री का दर्जा दिया। उसके बाद से आप लगातार पार्टियाँ बदल रहे हैं, लेकिन आज तक आपको उस प्रकार का सम्मान कहीं मिल नहीं पाया।
देखिए, बात मैं जो राजनीति कर रहा हूँ और जो संघर्ष कर रहा हूँ वो अपने सम्मान के लिए नहीं कर रहा हूँ। मैं जिस समाज में पैदा हुआ हूँ, जिस देश में पैदा हुआ हूँ, मैं उसके लिए हमारा संघर्ष है। हम अगर व्यक्तिगत सम्मान वाली बात हो तो BJP में एडजस्ट होने में मुझे कोई दिक्कत नहीं है। मैं जानता हूँ आरएसएस की पॉलिसी को बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ और वो लोग भी जानते हैं कि उन्हें किस तरीके के लोगों की जरूरत है। क्या रामविलास पासवान सारी जिंदगी मिनिस्टर नहीं रहे? क्या उन्होंने उदित राज को टिकट नहीं दिया? कितने दलित नेता हैं जो उन्होंने, क्या आज देश में उन्होंने दलित राष्ट्रपति नहीं बनाया? वो तो चाहते हैं कि इस समाज में जो भी प्रतिभाशाली लोग हैं वो अपने समाज के लिए काम ना करें, वो हमारे लिए काम करें। तो अगर मैं अपने सम्मान के लिए लड़ता तो मुझे एडजस्ट होने में कोई देर नहीं लगती, लेकिन हम अपने सम्मान के लिए नहीं लड़ रहे। और रही बात बहन जी के सम्मान देने की, तो मुझे बहन जी ने 2005 में बीएसपी का कोऑर्डिनेटर बनाया सहारनपुर मंडल का, और मैंने सहारनपुर मंडल, मेरठ मंडल, मुरादाबाद मंडल, बरेली मंडल, सारे मंडलों में मैंने पार्टी का कोऑर्डिनेटर रहते हुए मेन बॉडी में, मैं कभी भाईचारा में नहीं, मेन बॉडी में रहा। तो हम लोगों ने मेहनत की थी। उत्तर प्रदेश में 18 मंडल थे, 36 कोऑर्डिनेटर थे। 2007 में बहुमत की सरकार भी तो बनी थी, तो हमने भी तो पार्टी के लिए कुछ काम किया था। हमने अपनी गाड़ी, हमारे पास दो गाड़ियां थी, दोनों गाड़ी हमने 2007 के चुनाव में तोड़ दी थी। और मुजफ्फरनगर जैसी जगह जहाँ एससी के लोट लोग वोट भी तरीके से पोल नहीं कर पाते थे, कांधला जैसी सीट पे जब मैं पार्टी का कोऑर्डिनेटर था तो कमरों में बैठ करके मीटिंग नहीं चलती थी, गांव-गांव में मीटिंग करता था। कांधला जैसी सीट पे हम चौधरी बलवीर किवाना जैसे एक सज्जन व्यक्ति को चुनाव जितवा करके लाए। योगराज भाई खतौली में राकेश टिकैत जी के सामने चुनाव जीते। डॉक्टर यशवंत जस, जसवंत सिंह जो जानसठ में कभी बसपा को कोई जमानत नहीं बच रही थी, वहाँ से एमएलए बने। तो जब हम पार्टी का कामकाज देख रहे थे तो रिजल्ट भी तो ठीक था। तो अगर बहन जी ने सम्मान दिया, सम्मान क्या दिया? सम्मान तो यह है, संजय गर्ग तो वाणिज्य कर के अध्यक्ष बने, जिनका समाज एक वोट बसपा को नहीं दे सकता कभी, और विनोद तेजियान का समाज और विनोद तेजियान रात दिन लगा पड़ा, मैं उपाध्यक्ष बना, तो कितना बड़ा सम्मान है ये आप खुद देख सकते हैं।